नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं डेली स्वैग का है और इसका टाइटल है India wants to destroy Pakistan. Pakistan की जनता जो है वो क्या कह रही है कि जी भारत पाकिस्तान को तबाह कर देना चाहता है। <laughs> चलिए भाई देखते हैं इस हाइपोथेटिकल सवाल का जवाब। हालांकि पाकिस्तान, मुझे पूरी पूरा भरोसा है कि हंड्रेड परसेंट पाकिस्तानी ये मानते हैं कि भारत जो है वो पाकिस्तान को तबाह करना चाहता है और वही साजिशें करता है। चलिए, भले ही वो भूल जाते हैं कि चार बार अटैक पाकिस्तान ने हम पर किया और तबाह हम करना चाहते हैं। ये हम कहें कि पाकिस्तान भारत को तबाह करना चाहता है तो हमारे पास इस बात का सबूत है कि चार बार आपने अटैक किया हम पर।
मोहम्मद अली साहब, आपको क्या लगता है कि आपको कितना फ़ीसद लगता है कि इंडिया जो है कि वो पाकिस्तान को वर्ल्ड वाइड में मतलब कि लोगों को अच्छा नहीं समझता, पाकिस्तान का दूसरा अक्स दिखाने में कितना किरदार अदा करता? शॉर्टकट में अगर मैं आपको बताऊं तो इंडिया कितना किरदार अदा कर रहा है कि पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय करने में?
ये पॉलिटिकल लेवल पे तो डेफिनेटली होगा कुछ ना कुछ, लेकिन अगर वो इकोनॉमिकली ग्रो कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उनका सारा फोकस तो पाकिस्तान को तबाह करने में नहीं है। हमारा तबाह होने पे शायद ज़रूर है, लेकिन उनका नहीं है।
बिल्कुल सही, पॉलिटिकली शायद लगता है आपको।
पॉलिटिकली शायद हो,
तो यार बहुत सारे लोग मुझे ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान की साजिश है, ये इंडिया की साजिश है और ये अमेरिका की साजिश है कि पाकिस्तान तरक्की नहीं कर पा रहा, हम लोग बहुत आगे नहीं जा पा रहे हैं। तो इस बात को आप कैसे डिफाइन करेंगे?
होंगी साजिशें, डेफिनेटली होंगी, लेकिन उसको अपनी जो क्या कहते हैं उसको ना अहली के लिए यूज़ करना एज ए डिफेंस, वो मेरा नहीं ख्याल कि ठीक है।
काबिलियत से
थैंक यू भाई मेरा परसेप्शन चेंज करने के लिए। मुझे लगा कि सौ के सौ फीसदी जो लोग हैं वो इसी तरह की बातें करेंगे, लेकिन आप पहले आदमी ही मिल गए जो थोड़ी सेंसिबल बातें कर रहे हैं। तो थैंक यू भाई, थैंक यू कि आपने सच्चाई बयान की और सच्चाई बयान कर रहे हो।
सही है। तो जैसे कि आप समझते हो कि अगर हम कहते हैं कि इंडिया साजिश कर रहा है, अमेरिका साजिश कर रहा है, लंदन साजिश कर रहा है, न्यूयॉर्क साजिश कर रहा है, तो भाई आप भी तो इस काबिल बनो कि आप भी साजिश करके किसी को गिरा सको।
डेफिनेटली हाँ,
कितनी बात को मानते हो आप इस बात?
नहीं वो है, बेशक कर रहे होंगे। अब कंट्रीज़ हैं उनकी मे भी अपने प्रोज एंड कॉन्स होंगे, अपने उनके बेनिफिट होंगे, अपनी सब सब चीज़ें होंगी, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप जो है वो हर चीज़ की मत मार दें और इसी पे डिफेंड करते रहें अपने आप को।
और अपनी नाकामियों को दूसरे को भी इल्ज़ाम डाले कि भाई वो नहीं चाहता। अब
अच्छा, एक बात बोलना चाहता हूँ मैं, मुझे लग रहा है कि मुजम्मिल भाई मेरा वीडियो बड़े ध्यान से देखने लगता है आजकल, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में मैंने ये बात बड़े ज़ोर शोर से उठाई है कि भाई अगर <laughs> साजिशें करनी है, भारत साजिश करता है तो आप भी कर लो साजिश। वो हसन निसार साहब का मैंने दो तीन वीडियो में रेफरेंस दिया है कि भाई आ, अकल है हमारे पास तो हम ज़्यादा साजिश कर लेते हैं, आप में है तो आप भी कर लो। तो मुझे लग रहा है कि ये मेरा वीडियो देख रहे हैं, लग रहा है ऐसा कुछ, मुझे ऐसा फील हुआ है, पता नहीं है मुझे, लेकिन मुझे ऐसा फील हुआ है।
आप सुबह जल्दी नहीं उठ सकते तो आप कहोगे कि यार घड़ी नहीं चल रही थी, अलार्म नहीं बजी, रात को मैं लेट सोया। एक्सक्यूज़ कितने ज़्यादा बना लेता है इंसान। जब काबिल इंसान से आप पूछोगे तो वो अपनी गलती अपने ऊपर लेता है। जब तक हम अपनी गलती अपने ऊपर नहीं लेंगे हम कामयाब हो सकते हैं।
डेफिनेटली नहीं हो सकते।
तो ये कब होंगे, हम कब जागेंगे?
<laughs> जब हम गलती मानना शुरू कर देंगे।
एग्जैक्टली ये बात आपने हंड्रेड दो सौ दो रुपये की, की बहुत कीमत है इस बात की, मैं कीमत अदा नहीं कर सकता। ये बात पाकिस्तानी को कब समझ आने वाली है, कब समझ आएगी? बर्रे सगीर को जगाने के लिए तो वो आगे थे सर सैयद अहमद खान, अल्लामा इकबाल, लेकिन हमें जगाने के लिए कौन आएगा?
हम हमें खुद ही जागना पड़ेगा, अब कोई नहीं आएगा।
अच्छा सही। तो क्या देख रहे हैं फ्यूचर, क्या देख रहे हैं पाकिस्तान इंडिया का?
पाकिस्तान इंडिया का आपस में तो फ्यूचर होपफुली यही रहेगा जैसा चलाया हुआ है या जैसा सुनाया हुआ है जैसा दिखाया हुआ है, लेकिन अपने तौर पे तो हमें डेवलप करने की कोशिश करनी चाहिए।
पर्सनली बताओ कि आप कितनी मोहब्बत करते हो इंडिया से? पर्सनली मोहब्बत है आपको इंडिया से?
मोहब्बत क्यों करनी है उससे? वैसे
मोहब्बत नहीं कर सकते?
मोहब्बत तो यार देखें, मोहब्बत तो ये है ना कि अगर या मैं उनके लिए काम कर रहा हूँ, ठीक है, या मैं उनके डेवलपमेंट पे चाह रहा हूँ।
पर्सनल चीज़ों से हटकर, अपना मफादात को छोड़कर अगर वहाँ पर हम बात करें तो वहाँ पर भी इंसान रहते हैं, एज आ पड़ोसी, एज आ नेबर। नेबरों का कितना हक है, पड़ोसियों का कितना हक है, इस्लाम हमें क्या कुछ सिखाता है, इस बारे में थोड़ा डिफाइन करेंगे।
नहीं देखें, अगर उन्होंने ग्रो किया, इकोनॉमिकली ग्रो किया है, टेक्नोलॉजिकली ग्रो किया है, उनके उन्होंने एजुकेशन में ग्रो किया है, उनके पास फॉरेन इंडस्ट्री आ रही है, तो हम उनसे लर्न लर्न भी कर सकते हैं। ज़रूरत नहीं कि सिर्फ ब्लेम
मोहब्बत करने में क्या मसला है?
मोहब्बत तो करते हैं, मोहब्बत में करना क्या है?
मोहब्बत में आपने इजहार करना कि भाई वाकई वी लव यू. यहाँ से कोई बंदा वो यहाँ के बंदे की कोई वीडियो वहाँ से देख रहे देखे और उसके दिल में वाकई में ये बात पैदा हो गई यार नहीं, हमारा कॉन्सेप्ट जो है वो गलत बताया गया, हमारी मीडिया गलत ब्रीफ करती है हमें पाकिस्तानियों के बारे में, पाकिस्तानी तो हमारे बारे में ये सोचते हैं। आपको लगता है कि नफ़रत को नफ़रत को नफ़रत मिटा सकती है?
मुजम्मिल भाई, आपके भी सैकड़ों वीडियोस देख चुका, पाकिस्तान के हज़ारों वीडियोस देख चुका, कई वीडियो पर रिएक्शन भी करता हूँ, वन थर्ड वीडियो तो देखता भी नहीं हूँ मैं, टू थर्ड वीडियोस। लेकिन आ, समझ रहा है ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? बड़ा मुश्किल है <laughs> मोहब्बत जो है ना, बड़ी ही मुश्किल है बहुत। आप लोग के यहाँ से जैसे Reactions आते हैं ना, मैं छोड़िए अब क्या कहूँ।
नहीं, नफ़रत को नफ़रत डेफिनेटली मिटा सकती है, लेकिन वो बेसिकली बात ये है कि if you are good to me we definitely love you, why not.
लेकिन हमारे नबी तो कोई और एक एक अलग ही चीज़ लेकर आए थे दुनिया में, एक अलग ही एक अलग ही थ्योरी लेकर आए थे, you are not good for me, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए अच्छा हूँ।
है तो ऐसे ही, लेकिन
ऐसे ही है ना, लेकिन दुनिया को थोड़ा सा नज़रिया चेंज करके देखना चाहिए ना कि अगर मेरे तरफ मेरे लिए आप अच्छे हो तो मैं तभी आपके लिए अच्छा हूँ।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल
लोग कहते हैं कि मुझे बुरी बात बर्दाश्त नहीं होती, बात वही है जो बुरी बात बर्दाश्त करने के लिए अब मैं आपको कहूँ कि यार भाई आप बहुत प्यारे हो, बहुत अच्छे हो यार, आपकी बात करने का स्टाइल क्या अंदाज़ है। जब मैं आपको कहूँ कि यार आपने बात अच्छी नहीं की, जब आप अपनी खामी को सुनोगे और उसको बर्दाश्त करोगे तो वो बात सुनने वाली है कि नहीं?
नहीं, वो बिल्कुल सुननी चाहिए, लेकिन वो ये है कि डेटरेंस तो होनी चाहिए।
अगर गरूर वाले के साथ गरूर से बात करना भी सुन्नत है, वो मसला नहीं।
गुरूर वाले के साथ गुरूर में बात करना भी सुन्नत है, ये आपने बताया, लेकिन ये हदीस भी है। मैं मानता हूँ इस बात को कि अगर कोई आपके सामने गुरूर से बात करे तो उसके सामने भी गुरूर से बात करो, लेकिन एक हद तक अगर जहाँ पर गुरूर गुरूर को तोड़ नहीं सकता, आग आग को नहीं बुझा सकती, वहाँ पर आग को बुझाने के लिए पानी के भी काम करना पड़ता है।
डेफिनेटली जो ये है रियलिटी हो, इम्प्लाइड ना हो, चीज़ें चीज़ें बनाई ना हो। जैसे अगर जो मीडिया एक माइंड बिल्डिंग कर रहा होता है लोगों की, वो ना हो, झूठ पे मबनी ना हो चीज़ें। अगर हकीकत है उन चीज़ों में फिर हो, अगर जब अगर हकीकत नहीं है तो फिर ज़रूरत नहीं है उस बात की।
तो ये जो मैंने आपको बयानात कहा कि मैंने क्या आग लगाने की कोशिश की दोनों मुल्कों में?
नहीं, मुझे तो नहीं महसूस हुआ।
तो फिर मैंने क्या करने की कोशिश की, क्या महसूस किया आपने मेरी कन्वर्सेशन से?
आई थिंक आप जस्ट शायद राय ले रहे हैं या आप पूछ रहे हैं कि क्या है रियलिटी है लोगों की या परसेप्शन है मेरी,
या मैंने कोशिश की हो कहीं ना कहीं तो आपको लगा हो कि यार मैंने दोनों मुल्कों में मोहब्बत पैदा करने की थोड़ी बहुत कोशिश की, लगा आपको ऐसा?
किसी हद तक,
किसी हद तक लगा ना। तो क्या मोहब्बत पैदा होनी चाहिए या नहीं? दोनों मुल्कों में नफ़रतें ख़त्म होनी चाहिए? अब टाइम आया कि नहीं दूसरी दुनिया को भी बताने का, दूसरी कंट्रीज़ को बताने का, यार अब वो टाइम नहीं रहा, अब लड़ाई झगड़े से हल नहीं हो सकता, अब मोहब्बत ही हल है और सुलह कर लो।
होना चाहिए। सो दुश्मनी तो पहले भी नहीं है मुझे लग रहा है।
सही। तो फिर काटने धाड़ने वाली बातें होती हैं, हमारे पॉलिटिशियन कहते हैं बस भाई इंडिया से आप मैच जीत लो, हमारे लिए यही फाइनल वर्ल्ड कप है। जब इस किस्म के बयानात जब हमारे जिनको हम फॉलो करते हैं वो नफ़रतें फैलाएंगे तो आपको लगता है कि मोहब्बत पैदा हो सकती है?
नहीं, आपने अभी खुद ही कहा पॉलिटिशियंस कहते हैं, तो वो अपने फ़ायदे के लिए कहते हैं।
सही बात है, अब समझ जाना चाहिए ना दोनों तरफ, बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल समझ जाना चाहिए।
देखिए, मैं एक बहुत ताज़ा एग्जांपल देना चाहूँगा। बात इसकी नहीं कि आप ऐसे मोहब्बतें बनेंगी, ऐसे मोहब्बतें बढ़ेंगी। जब आप बच्चों के जहन में जहर भरोगे तो आप कुछ भी कर लोगे, वो बड़े होकर मोहब्बत नहीं कर सकते। अभी रियल एंटरटेनमेंट टीवी वाले सोहेब भाई का एक वीडियो मैंने देखा, वो स्कूली बच्चों से बात कर रहे थे और मैक्सिमम बच्चों के दिमाग में ये टीचरों द्वारा भरा गया है, पढ़ाया गया है उनके स्कूलों में। मदरसों की बात तो छोड़ दीजिए, स्कूलों में पाकिस्तान के उन्होंने बात की थी। कुछ टुकड़े में दिखा देता हूं कि किस तरह वो कह रहे हैं कि जी भारत हमारा दुश्मन है और भारत में मुसलमानों पर जुल्म होता है और कश्मीर तो हमारा है। आप सोचिए
कि इंडिया के बारे में जब आपसे कोई पूछे, मैं ये भी पूछ रहा हूँ, तो क्या सोच क्या सोचते हो, क्या माइंड में आता है? हमारा दोस्त है, हमारा दुश्मन है, कैसे रिलेशन चाहते हो?
इंडिया हमारा दुश्मन है, हम उनके साथ लड़ेंगे।
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये कहाँ से आप, मतलब ये स्कूल में आपको पढ़ाया जाता है ये?
ये जी, वो हमारा दुश्मन है इंडिया।
दुश्मन क्यों है, क्यों हम इतनी नफरत करते
वो हमारे कश्मीर को मारता है, मुसलमानों को मारते हैं।
यार मुसलमानों को मारते हैं और जुल्म।
कहाँ देखते हैं?
कश्मीर में जुल्म करते हैं।
कहाँ देखते हैं?
टीवी पे देखते हैं।
इंडिया वाले पर मुसलमानों पे जुल्म करते हैं, मारते हैं उन्हें, उन्हें उनके घर में जाके उन्हें मारते हैं।
इबादत नहीं करने देते, उन्हें मस्जिद जाने से रोकते हैं।
अब सोचिए कि जब बच्चों के माइंड ऐसे डेवलप किए जाएंगे तो बच्चे बड़े होकर कहाँ मोहब्बत की बातें करेंगे मुजम्मिल भाई।
और ये पाकिस्तान के 99 परसेंट लोगों में ये बात है कि भारत हमारा दुश्मन है, हिंदू हमारा दुश्मन है, नॉन मुस्लिम हमारे खिलाफ साजिशें करते हैं, यहूदियों का और हिंदुओं का और सिखों का और इन लोगों का मिला जुला वो है और हमें सब इस्लाम के खिलाफ हैं। ऐसी कोई बात नहीं, आपसे ज़्यादा मुसलमान इंडिया में रहते हैं और वो सुख हैं, सुख से रहते हैं, खुशी से रहते हैं, हमारे साथ बराबर के हमारी हर चीज़ में शरीक होते हैं, इस देश को आगे बढ़ाने में उनका भी बराबर का योगदान है। तो ये होती है इंसानियत और वो अभी पाकिस्तान में नहीं है। आपको मेरी बात बुरी लग रही होगी, आप अग्री करिए नहीं करिए वो अलग बात है, बुरी लग रही होगी, लेकिन यही सच्चाई है।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। नाम आपका?
मोहम्मद नादिर गौरी।
करते क्या हैं?
अभी ग्रेजुएशन हुई है मेरी।
माशाअल्लाह, वेरी नाइस। क्या इंडिया पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय करने के लिए साजिशें करता है?
अ, मुझे ऐसा लगता नहीं, क्योंकि दोनों तरफ से पहलू देखे जाते हैं कि अ, आप आप उनके लिए क्या सोचते हैं, ठीक है। वो जब आप उनके लिए बुरा सोचेंगे, पॉसिबल ये है कि वो भी हमारे लिए बुरा सोचेंगे।
एग्जैक्टली। सोचे अट्रैक्ट करती है ना एक दूसरे को।
हाँ जी।
जब आप यहाँ से ऑन द कैमरा उनको गालियाँ देंगे तो वो आपको ऑफ द कैमरा भी देंगे, ऑन द कैमरा भी देंगे।
हाँ जी, जिस तरह हाँ जी जिस तरह मतलब कि हमारे भी एक्टर्स वहाँ से जाते थे, जैसे आतिफ असलम ने अ, उनसे बात की थी ऑन द स्पॉट कि वो हमारे लिए क्या, जैसे पाकिस्तान जो है वो आ, जब हम जब पाकिस्तान को गालियाँ देते हैं तो आपको कैसा लगता है, तो उन्होंने ये बात की थी कि हाँ जिस तरह जिस तरह आपको हम जब गालियाँ देते हैं तो आपको जैसा आप फील करते हैं वैसे हम लोग फील करते हैं।
जब हाँ जी आप फील करते हो, हाँ एग्जैक्टली। तो ये क्या समझते हो आपके पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो ये नफरतें हैं ये किस वजह से हैं?
एक्चुअली इसकी मेन रीज़न कश्मीर भी है और उसके बाद हमारे जो है मेन रीज़न मुझे कश्मीर नज़र आती है, मगर वो भी काफ़ी हद तक अगर सुलझाना चाहें तो वो भी सुलझ सकती है, मगर वो एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम आपस में कभी दोस्त नहीं बन सकते, कभी तजारत नहीं कर सकते, कभी कुछ नहीं। हाँ, मगर ये है कि इंडिया ने हमारी काफ़ी सैलाब के टाइम सपोर्ट किया, उन्होंने मतलब तजारत किया, उन्होंने टमाटर वगैरह ये चीज़ें हमें दी हैं ताकि हम थोड़ा बेहतर उसको कर सकें।
बिल्कुल सही। उन्होंने टमाटर हमें दिए लेकिन वो टमाटर भी हमने ज़ाया कर दिए, रोड में फेंक दिए कि भाई इंडिया के टमाटर नहीं चाहिए। हमें ये अखलाकियाती तौर पर ये कैसा रद्द अमल है?
मगर ये इस तरह मगर इस तरह करना नहीं चाहिए कि आपके आप अगर कोई चीज़ कोई अगर एड आ रही है, कोई अगर परेशानी में हमें कोई चीज़ दे रहा है तो हमें उसको अवेल करनी चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए, ना कि हमें मतलब कि जो है दुश्मनी दुश्मनी करके उसको ज़ाया कर देना चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह का रिज़्क है जो कि अल्लाह ताला ने किसी के भी वसीले से बना देना है।
मोहब्बत से देनी चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए। बिल्कुल नीचे बैठ सही बात है। तो क्या आप फ्यूचर देखते हैं आपके, अगर हम फ्यूचर के अंदर ये जो से अगर फॉर एग्जांपल का सोचें कि अभी इंडिया और पाकिस्तान का मसला हल हो गया, कश्मीर का मसला इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो कश्मीर का मसला हल हो गया, तो क्या इंडिया को आप एक्सेप्ट करेंगे?
तो जी जी अगर सारे अगर देखें ना आ, कोई के कोई के मर्डर करता है किसी का या कोई करता है तो सारे आपस में जो है दो जो अदालत में केस जाता है तो अदालत वाले कहते हैं कि आपस में सुलह कर लो। अगर सारे मामला सुलह हो जाते हैं, सारा कुछ सुलह हो जाता है, सारे आपस में अगर दोस्ती वो अगर हाथ बढ़ाना चाहते हैं तो हम भी हाथ बढ़ा लेंगे।
बिल्कुल बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much and nice to talk with you.
देखिए, बात कश्मीर नहीं है, मेन मुद्दा कश्मीर नहीं है, मेन मुद्दा आप लोग बात करना नहीं चाहते। पाकिस्तान किस बिना पर बना था? टू नेशन थियरी। और ये टू नेशन थियरी क्या थी कि हिंदुओं का अलग मुल्क हो, मुसलमानों का अलग मुल्क हो। तो मेन जो जड़ है ना आपके दिमाग में जो है वो है मजहब, वो है हिंदू मुस्लिम। आपको लगता था कि हम हिंदुओं के अंडर कैसे रहेंगे, हम तो मुसलमान हैं और हम कैसे कोई हिंदू वहां पे जाके पीएम बन जाएगा, हम उसके अंडर रहेंगे? नहीं। तो आपने क्या किया कि आपने अलग मुल्क लिया, बंटवारा करवाया और मुल्क में सिर्फ मुसलमानों को हक दिए कि जी इस देश का पीएम जो होगा वो मुसलमान ही होगा, इस देश का प्रेसिडेंट मुसलमान ही होगा, इस देश का आर्मी चीफ, इस देश का एयरफोर्स चीफ, इस देश का नेवी चीफ मुसलमान ही होगा, इस देश का इलेक्शन कमीशन मुसलमान होगा, इस देश का पुलिस चीफ मुसलमान ही होगा। इसके अलावा और कोई नहीं बन सकता है, कोई नहीं बन सकता है। तो अब आप सोचिए कि जब इस बिना पे आपका मुल्क ही बना, तब कैसे आप कहोगे कि जी हम ये कर देंगे, मोहब्बत फैला देंगे और ऐसा कर देंगे और वैसा कर देंगे? ये तो हो नहीं पाएगा। आप इस बात को समझिए, आप मानो या चाहे मत मानो, क्योंकि यही सच्चाई है और यही है। चलिए आगे देखते हैं।
कैसे हैं आप लोग?
अल्लाह का शुक्र।
यार बेसिकली मेरा आज का आपसे क्वेश्चन ये है कि क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय करने के पीछे, पाकिस्तान को बर्बाद करने के पीछे कोई साजिशें करता है या नहीं?
बिल्कुल करता है।
पहली बात तो ये है कि <clears throat> मुसलमान मुसलमान को तकलीफ़ नहीं पहुँचाता, ठीक है। हमें हमारा इस्लाम यही सिखाता है कि हम जो है किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाएँ। तो हमारे जो वहाँ पे मुसलमान भाई बैठे हैं, <clears throat> हमारा तो नुकसान उन्हीं को ही पहुँच रहा है ना, उनको मारेंगे वो हमें नुकसान है, वो उनको पीट रहे हैं, मार रहे हैं, वो नुकसान है हमें। तो यही मैं कहना चाहूँगा कि उनको अल्लाह हिदायत दे और बस हम लोग तो यही कह सकते हैं। हम।
आप क्या चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? थोड़ा आगे आ जाएं,
मैं तो यही कहूँगा कि एक इंसान इंसान को मारने के दर पे कभी नहीं होता। इंसान हो, इंसान का बच्चा तो मुसलमान इंसान से थोड़ा सा बालातार है। जो इंसान दूसरे हैं मुसलमान नहीं है वो नहीं समझेंगे हमें बालातार, लेकिन हमें बालातार हैं क्योंकि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा, हमारा नबी भी है, हमारा अल्लाह पाक भी है।
थोड़ा इधर आ जाएं, सामने देख।
अल्लाह पाक ने ऊपर।
अच्छा, आपके चार हाथ हैं क्या? आपकी बीस से ज्यादा उंगलियां हैं क्या हाथ पैर मिला के? आपके दो से ज्यादा आंखें हैं? साढ़े चार सौ ग्राम से ज्यादा दिमाग है आपके पास वजन में। आप इंसान की तरह नहीं दिखते हो? क्या वाहियात बात करते हो यार, छी। मैं बेहतर हूं और सामने वाले जो, मैं चूंकि मुसलमान हूं तो मैं ही बेहतर हूं, बाकी सब हमसे कमतर है, नीचे हैं। इसी सोच ने आपको परेशान कर रखा है। ये जो गलत सोच आप लोगों के दिमाग में घुसी हुई है ना, आपका खून हरा है क्या लाल के बदले? आपके खून में कुछ और पाया जाता है? रेड सेल्स व्हाइट सेल्स आप में नहीं होंगे, है ना? और ईमान को तो माप सकते नहीं, दिखता है नहीं, तो वही चीज आप बताओगे जो दिखती नहीं है। ईमान में मेरे बहुत जज्बा बहुत है, ठीक है भाई कर लो। क्या कर लिया जज्बे और ईमान से पाकिस्तान ने आज तक? क्या कर लिया है? अपने लोगों को आ, सही से रख पाया है पाकिस्तान ईमान और जज्बे की वजह से? अपने लोगों को ठीक से सुविधाएं दे पाया है? अपने लोगों को खिला पा रहा है पूरी तरह से? तीस पैंतीस परसेंट लोग गरीब हैं। ये सब नहीं देखोगे आप लोग? नहीं जी अस्सी तो
से किताब लिख के भेजी, इधर अंग्रेज़ों ने बड़ी किताबें लिखी हैं, अल्लाह पाक ने भी एक किताब लिख के भेजी है। चलो अंग्रेज़ ना मुसलमान होए, हिंदू ना मुसलमान हो, लेकिन उस किताब का रिसर्च ज़रूर करें कि अल्लाह पाक ने ऊपर से क्या लिख के भेजा है। और जो अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता के हमें मुसलमान मुसलमान तो कभी भी नहीं चाहेगा कि कोई तबाह हो जाए। क्यों तबाह हो जाए भैया, हम तो अपने दुश्मन का भी नहीं सोचते।
क्या लगता है कि जो अल्लाह ताला ने जो किताब हमें लिखकर भेजी है उस पर हम कितना फॉलो कर रहे हैं, उसको कितना पढ़ रहे हैं, उस पर कितना अमल कर रहे हैं, आप इस बारे में क्या कहेंगे?
भाई बात क्या करें, अलिफ लाम मीम की तीस नेकियां तो मिल जाती हैं, ज़ालिकल किताबुल ला रैबा फ़ीह का हमें पता ही नहीं क्या है। हमारे बूढ़ों को जो पढ़ रहे हैं सवाब तो मिल ही रहा है, लेकिन एक बंदे की लिखी हुई किताब दूसरा बंदा पढ़े उसको पता लग जाए कि ये एक मतलब नहीं समझ रहा, गुस्सा तो उसको आएगा ना। अल्लाह पाक थोड़ा सा आता होगा, लेकिन आगे जनरेशन जो आ रही है माशाल्लाह उनको तर्जमा तफसीर सारा आता है। हम चलते हैं इस्लाम पे, अगर हम चलते हैं तो हमारे जहाज़ कभी इंडिया की बॉर्डर क्रॉसिंग नहीं करते, वो नहीं चलते तो उनके जहाज़ हमारा बॉर्डर क्रॉस करते हैं, बाद में जूते भी खाते हैं, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये है कि हम तो कभी भी नहीं चाहेंगे कि हिंदुस्तान।
हाँ, वो तिरानवे हजार ने भी जूते खाए थे, खाना भी खिलाया था यार उनको हमने, जूते भी खिलाए थे और खाना भी खिलाया था। तिरानवे हजार याद है ना? और आपके जहाज भी इधर आए थे, सर्च कर लेना, परवेज मेहदी कुरैशी आपके पाकिस्तानी एयरफोर्स के चीफ रहे हैं, उनको डेढ़ साल हमने मेहमान बना के रखा था। और टी टी इज फैंटास्टिक और टी वाज फैंटास्टिक उस समय भी उन्होंने बोला था। अब उस समय इतना सोशल मीडिया का दौर नहीं था, नहीं तो वीडियो क्लिप वायरल हम भी कर देते। उस समय दौर होता तो इकहत्तर वाला दौर था, उस समय तो मोबाइल फोन होते नहीं थे।
तो उनको भी हमने बड़ा संभाल के रखा था। और जब करगिल वॉर चल रही थी तो वही एयरफोर्स चीफ थे, और इधर इंडियन एयरफोर्स उधर आपकी सेना पर बम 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 रवीना टंडन बम गिरा रही थी, और आपके वही कुरैशी साहब, हमारी मेहमान नवाजी याद थी उन्हें इकहत्तर वाली, तो उन्होंने कहा जी भैया तुम लोग देख लो, मैं तो ना भेज रहा अपनी एयरफोर्स, <laughs> एयरफोर्स आपकी आई ही नहीं, <laughs> आपके अपने जवान मरते रहे। खैर भाई, बड़ी बड़ी बातें, झूठी शान, इसी में तो जी रहे हैं आप लोग, इसलिए अपने मुल्क का कबाड़ कर चुके हैं, तबाह बर्बाद कर रहे हैं। इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है आपकी जहालियत का।
और हमें तबाह करे या हम हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान हिंदुस्तान का मुसलमान भी कभी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान को तबाह करे, सिख भी कभी नहीं चाहेगा। लेकिन जो हिंदू है ये अंग्रेज़ का गुलाम रहा है, सौ साल अंग्रेज़ इधर हुकूमत की है और ये गुलाम हिंदू था, उसका उसके अंदर जो नौकरानियाँ थीं सारी हिंदन थीं और जो गुलाम थे सारे हिंदू थे, ना मुसलमान ने उसकी गुलामी की ना सिख ने उसकी गुलामी की। ये तो अंग्रेज़ के
पाकिस्तान पाकिस्तान और हिंदुस्तान के
अच्छा भाई, अब मुझे याद आ गया, हसन निसार साहब ने इस पर भी बड़ा अच्छी बात कही। आप ही के यहाँ के हैं हसन निसार साहब, वो बता रहे हैं गद्दार कौन थे, गुलाम कौन थे, बता रहे हो, सुन लीजिए।
बाबर को किसने निकाला था फरगना से? उसके चचाओं ने। यहाँ के उस, उसने किसकी गर्दन उतारी सबसे पहले? इब्राहिम लोदी की। इससे पहले जो मुगल शहजादे एक दूसरे की गर्दनें काट रहे थे, बाप को अंदर कर रहे थे, सगे भाई मार रहे थे। अब ये कदम कदम पे साजिशें ढूंढना, उनमें कीड़े डालना और लोगों को बताना कि जी we are we are the best, ये गद्दार पैदा करने का ठेका आपने क्यों लिया हुआ है? गद्दार आप में ही यहाँ क्यों पैदा होते रहे हैं, गोरों में क्यों नहीं हुए? उसकी वजह है रऊफ साहब, गद्दार एक खास कल्चर में पैदा होता है।
सुन लिया? <laughs> खैर।
दरमियान अभी तक कितनी जंगें हुई हैं, आपको इलम है इस बारे में?
दो तीन तो हो गई हैं।
चार जंगें हुई हैं और चारों के चारों आपको पता है कि किसने पहल की थी?
हिंदुस्तान ने।
इंडिया ने इंडिया ने।
इंडिया नहीं।
चारों के चारों पाकिस्तान ने पहल की है।
पहल पाकिस्तान ने की है।
अच्छा।
पाकिस्तान ने पहल की है।
अच्छा किया है फिर तो।
नहीं, कुछ ना कुछ वजह तो होगी मेरे भाई, कुछ वजह होगी जरूर।
वजह होगी।
वजह इसलिए थी पाकिस्तान ने सबसे पहले पहल की और सबसे पहले आपको लगता है कि जंग में और जंगों चारों जंगें किसने जीती होंगी?
कभी भी पहल नहीं करते हम। चारों जंगें एक दो तो हमने जीती हैं।
ऐसे ही है, दो को दो को तीन को जीती है, जीती तो है
हमने जीती ही होंगी।
सन पैंठ वाली जंग बड़े कुत्ते
हम हम
अब कोई और हिंदुस्तान से इधर आए हमारे पास तो हम उनकी इतनी इज्जत करते हैं, यहाँ पे हमारे कोई चला जाए तो हमारे कोई करता ही नहीं है।
हाँ वो हमारी कोई करती नहीं है।
ये आपने कहाँ से सुनी कि वो जब आप हम जाते हैं तो मेरा मकसद ये है कि मेरा इस चैनल का मकसद पहले मैं आपको बताऊं, दोनों मुल्कों के दरमियान मोहब्बत पैदा करना, ना कि हम यहाँ से कहें कि हम बहुत ताकतवर हैं, लाइट चली गई है।
यही बात में भी।
<laughs> चलो जी।
चलिए, लाइट ने बात पूरी नहीं होने दी, नहीं तो और बात अच्छी होती। अगर हम अच्छा नहीं ट्रीट करते ना तो आपके यहाँ के सैकड़ों लोग आके हमारे यहाँ इलाज करवा रहे हैं और हमारे हिंदू डॉक्टर उनका इलाज करके उनको ठीक करके भेज रहे हैं। अभी हाल ही में एक ताज़ा खबर अभी और आई है, एक वो लड़की थी, नाम मुझे याद नहीं है, भूल गया मैं नाम, उसको ठीक करके हिंदू डॉक्टर ने ही भेजा है और फ्री में इलाज किया, करोड़ों रुपए का इलाज फ्री में किया है, फ्री में। तो शर्म आए तो ज़रा पढ़ लीजिएगा उस खबर को। और अभी ताज़ा खबर आई है, शायद कौन सा कैंसर है, कुछ तो है उनको, बेंगलोर में इलाज हो रहा है उनका, वो पाकिस्तान की हैं लड़की हैं। तो हमारा, हम इतने तंग दिल नहीं है बॉस, हम बहुत बड़े दिल हैं और इतना सब कुछ होने के बाद भी हम आपको दवाइयाँ भेज रहे हैं पाकिस्तान में, तो इतनी नमक हरामी तो मत करिए। और जब ये पता चला कि अच्छा आपने लड़ाई शुरू की तो कोई ना कोई वजह रही होगी, और अगर हम शुरू करते तो हम वजह नहीं होगी फिर लड़ाई लड़ने शुरू करने की। वैसे हमने शुरू नहीं की एक भी लड़ाई, सारी लड़ाइयाँ आपने शुरू की हैं, तब वजह नहीं होगी। लेकिन हमने लड़ाई शुरू की तो जी हाँ कोई तो वजह होगी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चारों जंगों में आप बुरी तरह हारे हो, चारों जंगों पे वीडियो बनाया Defence Detective पे, एक भी पाकिस्तानी को शक होना जाके देखना, एक भी उसमें हिंदुस्तानी सबूत नहीं दिए मैंने, सारे इंटरनेशनल और पाकिस्तानी सबूत हैं जो ये चीख चीख कर कहते हैं कि जी हाँ जी पाकिस्तान चारों जंग हारा है, चारों जंगों वीडियो बनाया है, देख लेना जाके तसल्ली से बिल्कुल। और बस बड़ी बड़ी बातें करा लो। खैर अब क्या कर सकते हैं भैया, झूठ का गुबार है, प्रोपेगेंडा दिमाग में भर गया है तो रहो। रिजल्ट देखना चाहिए हमेशा, इंडिया रिजल्ट क्या दे रहा है पिछले 75 साल में, और पिछले 75 साल में पाकिस्तान ने रिजल्ट क्या दिया है। अगर रिजल्ट खराब है इट मींस कि कहीं ना कहीं आप लोगों ने गलतियां की हैं और अभी भी गलतियां कर रहे हो कि उसमें सुधार नहीं हो रहा है और वो डिटोरेट चीजें होती जा रही है और नीचे चली जा रही है। इट मीन्स कि आप लोग गलत रास्ते पर हो। ऊपर वाला भी आपकी मदद नहीं कर रहा है, आपको जो आपका अल्लाह है वो भी आपकी मदद नहीं कर रहा है। वो इसीलिए मदद नहीं कर रहा है क्योंकि आप लोग सही रास्ते पर नहीं, आप लोग गलत रास्ते पर चलते हो, आपकी सोच गलत है, आपकी नीयत जो है वो बेईमान हो गई है, आपकी नीयत करप्ट हो गई है, आपके पास ईमान नाम की कोई चीज नहीं बची है आप लोगों के पास। तभी कह रहे हो ना कि जी हमने, अच्छा हमने जंग शुरू की, हाँ तब तो फिर कोई वजह ना हो रही, फिर कोई तो वजह रही होगी, सामने वाले ने तो बेवजह जंग शुरू कर दी होगी, है ना, जानबूझ के आपको दबाने के लिए किया होगा हमला, है ना। <laughs> उफ, अफसोस होता है। इसीलिए हमेशा रिजल्ट देखना चाहिए कि रिजल्ट क्या रहा है 75 साल का। खैर तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।